तो आज हम देखते हैं outline of NCERT book class nine chapter number five. Chapter का नाम है फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ। हम सभी जानते हैं कि NCERT के से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ देता है किसी भी Competitive exams में। इससे पहले वाला हम लोग तीन पार्ट में किया, जो चैप्टर था आपका समरी देखा और एमसीक्यू और आउटलाइन, सॉल्यूशन ऑफ NCERT देखा। इससे ये होता है कि आपका क्वेश्चन इसमें बचने का चांस नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रिकवर होने का चांस है। तो मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब लाइक ना किए हैं तो मेरे चैनल का नाम है To Learn, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और इस बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि आप लोग को नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला पॉइंट, ये आपका स्ट्रक्चर है कंपाउंड माइक्रोस्कोप का। इसका हम लोग मोटा मोटी जो भी है इसका आउटलुक, स्ट्रक्चर है उसको हम लोग देखते हैं। तो आइए, ये आई पीस है जहाँ से हम लोग देखते हैं, ये आई पीस है और ये बॉडी ट्यूब है, ये कोर्स एडजस्टमेंट है, ये फाइन एडजस्टमेंट है, ये आर्म है, ये यहाँ पर ऑब्जेक्टिव लेंस लगा हुआ है और क्लिप है और माइक्रो स्कोप स्लाइड है और कंडेंसेसर है यहाँ पर। और नीचे में देखिए जहाँ से हम लोग देखते हैं मिरर, यहाँ मिरर है और ये बेस आपका है। इस मिरर पे ही हम लोग कोई भी कंपाउंड को डाल के देखते हैं, कोई भी ऑब्जेक्ट। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं आज का पहला point. Robert Hooke, Robert Hooke in 1665, 1665 में ही discovered cell in a thin slice of cork. एक पतला कॉर्क के स्लाइस में रॉबर्ट हुक ने क्या डिस्कवर किया? सेल का डिस्कवर किया। इसको हम लोग उत्तक बोलते हैं हिंदी में, बार्क ऑफ कॉर्क ट्री। और ये कॉर्क ट्री के जो बार्क होता है वहाँ से by using self designed microscope, ये कंपाउंड माइक्रोस्कोप से नहीं पता किया था, वो अपने से एक सेल्फ डिजाइन उसके पास माइक्रोस्कोपिक था, उसी से उसने ये पता किया कि ये सेल है। द स्ट्रक्चर कंसिस्ट ऑफ, और वह स्ट्रक्चर जो था किस तरह का था, many little compartment which resemble the structure of honeycomb, जो मधुमक्खी के छत्ते के तरह होता है उसके तरह था। ही कॉल्ड बॉक्स, और उसने उसको बॉक्स बोला, and which is a Latin word a little room, और लैटिन वर्ड में छोटा रूम बोला जाता है।
अब हम लोग देखते हैं ल्यू लिवेन हक। लिवेन हैक साहब क्या बोलते हैं, in 1674 discover the free living cells in a pond water for the first time by using improved microscope. और ये जो पता लगाए इम्प्रूव माइक्रोस्कोप से, माइक्रोस्कोप से, और ये जो पॉन्ड में, पॉन्ड में जो सेल थे फ्री लिविंग सेल, उनके बारे में ये पता किए। अब हम लोग देखते हैं रॉबर्ट हुक साहब क्या बोले। इन 1831, 1831 में discover the nucleus in the cell, cell में न्यूक्लियस का आपका रॉबर्ट हुक आपका डिस्कवर किया, कितने में, 1831 में। पिरकिंजे, पिरकिंजे क्या बोलते हैं, इन एट्टी नाइन, 1839, अठारह सौ उनचालीस में क्वाइन द टर्म प्रोटोप्लाज्म, एक टर्म उन-, उन्होंने दिया जिसका नाम protoplasm for the fluid substance of the cells. ये प्रोटोप्लाज्म क्या है, ये फ्लूइड सबस्टांस है किसमें, आपका सेल में। अब यहाँ पर दो साइंटिस्ट का नाम है आपका, सेल्डेन 1838 और स्वेन 1839। Put forth the cell theory which said that, उन, उन दोनों ने 1838 और 1839 में सेल का थ्योरी दिया। देखिए क्या दिया, all the plants and animals are composed of cell. Plant और एनिमल सेल का कंपोजिशन होता है। Cell is the basic unit of life. और सेल क्या है, जीवन का सबसे बेसिक यूनिट है। Cell is the basic unit of life, ये उन्होंने अपना थ्योरी में दिया। अब हम लोग देखते हैं बिरको साहब, ये भी एक साइंटिस्ट हैं। बिरको इन 1855, 55 या 1855 में एक्सपेंडेड द सेल थ्योरीज और बाई सजेस्टिंग ओमनी सेलुले सेलुला। ये ओमनी सेलुले सेलुला के सजेस्टिंग के माध्यम से वह सेल थ्योरी क्या किया, एक्सपेंड किया, which means all the living all cells arise from pre existing. इनका मेन कहने का मतलब क्या था कि प्री एग्जिस्टिंग जो सेल है उसी को एराइज किया हुआ सेल है। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, अब हम लोग स्टडी करते हैं यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के बारे में। Organism which have only a single cell, वह ऑर्गेनिज्म जिसके पास केवल सिंगल सेल होता है, एक ही सेल होता है। एग्जाम्पल हम लोग देखते हैं, अमीबा है, पैरामोसियम है और क्लेमीडोमोनास है और बैक्टीरिया है। इसमें क्या होता है, एक ही सेल होता है। मल्टी सेलुलर देखते हैं, organism which consist more than one cell, जिसमें एक से ज़्यादा सेल रहता है उसे हम लोग मल्टी सेलुलर बोलते हैं। इसमें प्लांट आ जाएगा, एनिमल आ जाएगा, फंजाई आ जाएगा, ईटीसी आ जाएगा। और आगे हम लोग देखते हैं Various cell from the human body, ये ह्यूमन बॉडी के अंदर का जो बहुत सारा सेल है वो इसमें दिया हुआ है। ये आपका नर्व सेल है, ये आपका फैट सेल है, इसमें फैट रहता है, ये ब्रेन से चाहे होल बॉडी से कनेक्ट रहता है नर्व। ये ब्लड सेल हो गया और ये बोन सेल हो गया, ये स्पर्म्स हो गया, ये ओवम हो गया और ये हो गया आपका स्मूथ मसल सेल। ये जो है कंपोनेंट है आपका ह्यूमन बॉडी का, ये सेल का कंपोनेंट है। सेल डिवीजन के बारे में स्टडी करते हैं। Cell division, it is the process by which a cell divides to form new cell. यह वह प्रोसेस है जो सेल को डिवाइड करके एक नया सेल बनता है। This support the fact that all cells arise from the existing cell, और इससे यह पहले वाला जो सेल होता है उसी से आपका बनता है। The shape and size of cell are related to the specific function they perform. एक खास शेप और साइज जो होता है सेल का, एक खास फंक्शन कार्य का कार्य से रिलेटेड जो होता है जो अपना कार्य में परफॉर्म करते हैं। Amoeba can change its shape as per the condition of its need. Amoeba जो है अपना शेप को बदल लेता है जैसा उसका ज़रूरत होता है। Whereas the for the most of the other cases, कुछ अदर केसेस में the cell shape is a more or less fixed. Cell shape जो होता है क्या होता है, फिक्स भी होता है। Nervous cells have a typical shape, nervous cell के आपका टिपिकल सेल होता है। आइए डिवीजन ऑफ लेबर देखते हैं। डिवीजन ऑफ लेबर आपको क्या बोलता है, in a multi cellular organism there is a division of labour. Multi cellular organism में लेबर का बहुत सारा डिवीजन होता है। This means that different part of the body perform different function. इसका कहने का मतलब यह है कि different part of the body, body के अलग-अलग जो भाग है अलग-अलग अपना कार्य करता है। For example the stomach help in digestion, पेट का पचाने का काम होता है। Blood is a pumped by the heart, हृदय के द्वारा ब्लड को पंप करता है, E T C. Division of labour can also be seen within a single cell. Division आपको सिंगल सेल में भी देखा जा सकता है। Three main part of a cell, cell का तीन मेन पार्ट होता है। मोस्ट सेल, Excluding bacteria have three main part. Bacteria को छोड़कर तीन मेन पार्ट होता है। उसमें क्या होता है, ज़्यादातर सेल में प्लाज्मा मेम्ब्रेन जिस और सेल मेम्ब्रेन हुआ, न्यूक्लियस हुआ, साइटोप्लाज्म हुआ। अब हम लोग स्टडी करते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में। Plasma membrane, it is the outermost covering of the cell. Cell का आपका सबसे ऊपरी भाग होता है। It separate the content of the cell from the its external environment. बाहरी जो इन्वायरमेंट है, वातावरण है, उससे अलग करता है। It is a mainly compose of lipid and protein. और प्लाज्मा मेम्ब्रेन और सेल मेम्ब्रेन जो होता है कंपोज होता है लिपिड और प्रोटीन का। It is a called selectively permeable as it permits the entry and exit only some material in and out of the cell. Selectively इसको क्या बोलते हैं हम लोग, परमिएबल बोलते हैं। और यही डिसाइड करता है जिसको परमिट करने के लिए जिस किसको हमको एंट्री करना है, किसको एग्जिस्ट करना है सेल के बाहर। अब हम लोग स्टडी करते हैं डिफ्यूज़न के बारे में। The movement of substance, the movement of a substance from a region of its higher concentration to the region of lower concentration is called diffusion. इसमें क्या होता है, एक पदार्थ का जो सबस्टांस है का मूवमेंट होता है किधर से किधर तक, हायर कंसंट्रेशन से लेके लोअर कंसंट्रेशन के, उसी को तो हम लोग डिफ्यूज़न बोलते हैं। Diffusion helps in the gaseous exchange between the cell as well as cell and its external environment. और यह डिफ्यूज़न जो होता है गैसियस एक्सचेंज होता है किसके किसके बीच में, सेल सेल के बीच में और सेल इन्वायरमेंट के बीच में। ऑस्मोसिस देखते हैं। The spontaneous movement of water molecules from region of higher concentration to the to its lower concentration through the selectively permeable membrane. ये परमिएबल मेम्ब्रेन इसमें जहां आ जाएगा ऑस्मोसिस हो जाएगा। इसमें क्या होता है, वाटर मोलेक्यूल का स्पॉन्टेनियस मूवमेंट होता है हायर कंसंट्रेशन के रीजन से लोअर कंसंट्रेशन के रीजन में, किसके थ्रू, परमिएबल मेम्ब्रेन के थ्रू, उसी को तो हम लोग ऑस्मोसिस बोलते हैं। अब हम लोग देखते हैं effect. Effect on animal cells और plant cell put in the solution of sugar और साल्ट। अगर हम लोग शुगर और साल्ट में रखते रखते हैं तो आपको एनिमल सेल और प्लांट सेल का इफेक्ट देखते हैं।
ये काइंड ऑफ सॉल्यूशन है और nature of surrounding medium, effect on the cell और रिजल्ट देखते हैं। सबसे देखते हैं पहले हम लोग hypotonic solution. Medium surrounding the cell has higher water concentration than the cell. Outside solution is a very high dilution. Water will enter the cell by osmosis. इसमें वाटर जो इंटर होता है ऑस्मोसिस के माध्यम से होता है। Result cell is a likely to the swell up और सेल इसमें फूल जाता है। अब हम लोग देखते हैं आइसोटोनिक सॉल्यूशन। आपको आइसोटोनिक सॉल्यूशन में ये आपका nature of surrounding medium, medium surrounding the cell has exactly same the water concentration as the cell. तो वाटर कंसंट्रेशन जो होता है सेल के जैसा होता है। There is a no overall movement of water और इसमें वाटर का मूवमेंट नहीं होता है। Cell will stay the same size, cell हमेशा सेम साइज रहता है। अब हाइपोटोनिक सॉल्यूशन देखते हैं हम लोग। Medium surrounding the cell has lower concentration of water than cell. आपको सेल के अपेक्षा जो वाटर का कंसंट्रेशन होता है लोअर होता है और आपको हाइपोटोनिक में हायर था। और इसमें इफेक्ट ऑन द सेल देखते हैं। Cell will lose water by osmosis. इसमें क्या होता है, हाइपरटोनिक में आपको वाटर खो जाता है ऑस्मोसिस प्रोसेस से, सेल विल श्रिंक और इसमें सेल जो होता है सिकुड़ जाता है। अगला पॉइंट देखते हैं, सेल वॉल के बारे में जानते हैं। It is a rigid outer covering which lies outside the plasma membrane. Cell wall जो होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर होता है और हार्ड होता है। It is a made of cellulose, किसका बना हुआ था, सेलुलोज का बना होता है, which provide the structural strength of to the plant. और यही सेलुलोज का मेन कारण क्या होता है, ये प्लांट को स्ट्रक्चरल स्ट्रेंथ देता है। द श्रिंकेज और concentration of content of the cell away from the cell when living plant cell losses water through the osmosis is known as plasmolysis. आपको प्लाज्मोलाइसिस के बारे में भी दे दिया है। क्या दिया है, श्रिंकेज और कंसंट्रेशन, सिकुड़ना और कंटेंट जो उसमें है, सेल का जो कंटेंट है कभी सिकुड़ता है फैलता है। फ्रॉम द सेल, सेल से, सेल वॉल से, when the living plant cell loss water through the osmosis, जब लिविंग ऑस्मोसिस के, ऑस्मोसिस के माध्यम से लिविंग प्लांट अपना कैरेक्टर लॉस पानी खोता है, तो सेल का जो कंटेंट होता है वो सिकुड़ता है और फैलता है ऑस्मोसिस प्रोसेस के चलते। उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? प्लाज्मोलाइसिस बोलते हैं। अब हम लोग न्यूक्लियस का स्टडी करते हैं। It is a dark colour, यह डार्क कलर होता है, एस्फेरिकल और ओवल होता है। Dot like structure near the centre of each cell, और ईच सेल के बीच में आपको डॉट लाइक स्ट्रक्चर होता है। It is a control centre of the cell, cell का कंट्रोल सेंटर है nucleus. As it control all the activities of the cell, और जितने भी सेल का एक्टिविटीज है न्यूक्लियस कंट्रोल करता है। It has a double layered covering called nuclear membrane, इसके पास डबल लेयर कवरिंग होता है, उसको हम लोग न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बोलते हैं। Nuclear membrane has pores which allow the transfer of material from inside the nucleus to outside, that is to the cytoplasm. और इस न्यूक्लियस मेम्ब्रेन के पास एक पोर्स रहता है, जो छिद्र रहता है, अलाउ करता है किसको, ट्रांसफर करता है मटेरियल को इनसाइड द न्यूक्लियस और आउटसाइड द न्यूक्लियस। न्यूक्लियस के अंदर ले जाने के लिए, न्यूक्लियस से बाहर ले जाने के लिए, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, साइटोप्लाज्म बोलते हैं। Nucleus play a plays a centre role in the cell में cell production. Nucleus cell cellular reproduction में आपको मेन रोल प्ले करता है। Process by which the single cell divide to form two new cells है, ये आपका एक प्रोसेस हो गया। Nucleus along with the environment direct the chemical activities of the cell to the determine the cell will develop and from the it will exhibit maturity. ये आप लोग आप समझ लीजिए। <clears throat> Nuclear region of the cell may be poorly defined. Nuclear cell का जो न्यूक्लियर रीजन है may be poorly defined due to the absence of nuclear membrane. Nuclear membrane के एब्सेंस के चलते क्या पुअरली डिफाइंड होता है। इन सम ऑर्गेनिज्म, कुछ ऑर्गेनिज्म में लाइक बैक्टीरिया, बैक्टीरिया में जैसे आपका इसका एग्जाम्पल लिया। Such an undefined nuclear region containing only nucleic acid is called nucleoid. इस टाइप को हम लोग न्यूक्लाइड बोलते हैं। अब हम लोग क्रोमोसोम के बारे में देखते हैं। The nucleus contain chromosome which are very as rod shape structure only when the cell is about to divide. आपको न्यूक्लियस क्रोमोसोम रखता है, उसके पास देखने में रॉड शेप होता है और ये स्ट्रक्चर में क्या करता है, सेल को डिवाइड के स्ट्रक्चर में जब रहता है तो उस समय आपको दिखता है। Chromosome contain information for the inheritance of the feature from the parent to the next generation. Chromosome आपका पेरेंट का जो नेक्स्ट जनरेशन है वो फीचर रखता है in the form of DNA. DNA का फुल फॉर्म भी देख लेते हैं, deoxyribonucleic acid. DNA molecule को फॉर्म में आपको रखता है क्रोमोसोम, हेरिटेंस के ये बताता है। Chromosome are compose of DNA and protein. Chromosome दो चीज़ से बना हुआ रहता है, डीएनए एंड प्रोटीन से। अब हम लोग स्टडी करते हैं जीन्स के बारे में। Functional segment of DNA are called genes. DNA का जो फंक्शनल सेगमेंट है उसको हम लोग जीन्स बोलते हैं। Chromo chromatin material, DNA is a present as part of chromatin material in the cell. Cell में आपको पाया जाता है। Chromatin material is visible as in large mass और थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर। और क्रोमेटिन मटेरियल जो होता है कितना है, इन लार्ज मास में लार्ज होता है और large like structure, thread like structure, धागा की तरह रहता है। क्रोमेटिन मटेरियल गेट्स और organise into the chromosome. Chromatin material जो होता है क्रोमोसोम में ऑर्गेनाइज होता है। When the cell is about divide, जब सेल डिवाइड होने के कगार पे होता है। तो अब हम लोग देखते हैं प्रो प्रोकैरियोट का, आपको प्रोकैरियोट सेल का स्ट्रक्चर। यह आपका प्रोकैरियोटिक सेल है, इसमें ये आपका न्यूक्लियस है, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। हम लोगों ने सेल भी, सेल वाल भी देखा, आप स्ट्रक्चर का राइबोसोम भी देखा। ये हम लोग, आप लोग इसके बारे में डिटेल पढ़ लिया है। ये तो प्रोक्राई, प्रोकैरियोटिक सेल का है आपका स्ट्रक्चर। तो आइए इसके बारे में हम देखते हैं। Prokaryotic types of organism on the basis of nature of nucleus and nuclear membrane. Nuclear और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पे आपको जो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक जो डिवाइड किया हुआ है इसी के आधार पे है। तो आइए हम लोग इसको डिफाइन करते हैं क्या है ये। प्रोकैरियोटिक देखते हैं, organism whose cell lack a wall define nuclear membrane. Lack a wall, इसमें क्या होता है, वाल का लैक होता है, कमी होता है। ऐसा सेल है जिसमें वाल का कमी होता है उसको न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के नाम से जानते हैं। और यूकैरियोटिक में सेल में organism with cell having cell define nuclear membrane. और इसमें क्या होता है, Well lack well having cell well defined, organism with cell having well defined, इसमें सेल अच्छा से डिफाइन होता है, इसलिए सेल न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बोलते हैं। और इसमें क्या होता है, लाइक है whose lack cell lack well define. और इसमें देखिए प्रोकैरियोटिक में आपको they lack membrane bounded cell organelle, और ये लाइक करता है like membrane bound cell organelles का। दे हैव मेम्ब्रेन बाउंड, जिसको हम लोग सेल ऑर्गेनल्स बोलते हैं। Size is generally small 1 to 10 P M और size is generally large 5 to 100 P M. Having have a single prokaryotic क्या है, सिंगल क्रोमोसोम है, ये आपका इंपॉर्टेंट है। प्रोकैरियोटिक सेल सिंगल क्रोमोसोम है और eukaryotic cell more than one cell, ये आपका इंपॉर्टेंट हुआ। आइए हम लोग साइटोप्लाज्म के बारे में स्टडी करते हैं। ये आपको साइटोप्लाज्म हो गया और इसके बारे में देखते हैं। ऊपर में कुछ साइटोप्लाज्म के बारे में हम लोग स्टडी किए हैं। देखिए ये साइटोप्लाज्म है, इस स्ट्रक्चर में ये साइटोप्लाज्म है। ये साइटोप्लाज्म जो सेल के पूरा बॉडी के अंदर में है। It is a fluid content enclose by the plasma membrane. ये ऊपर में जो है पूरा प्लाज्मा मेम्ब्रेन से इनक्लोज है और ये से जो साइटोप्लाज्म है फ्लूइड होता है, फ्लूइड कंटेंट रखता है। It contain many specialize cell organelle, और इसमें कुछ खास सेल ऑर्गेनल्स भी रहता है। ये देखिए ये आपका प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, जितने भी ये घेरा हुआ है इधर से प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो गया, इसके अंदर में क्या है साइटोप्लाज्म है। जो साइटोप्लाज्म का स्ट्रक्चर देख लिया है किधर है। ये एनिमल सेल का आपका स्ट्रक्चर है, इसको भी एक बार हम लोग देख लेते हैं। ये आपका ऊपर वाला जो पोर्शन है आ, आपका सेल मेम्ब्रेन प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। ये ये बीच में एक सेंट्रियोल है, ये लाइसोसोम है और राइबोसोम है जो गोल्गी बॉडी के गोल्गी अपरेटस भी है, स्मूथ इंडोप्लाज्मिक जो अंदर में है, न्यूक्लियर इन्वेलप है, ये सेंटर में जो है न्यूक्लियस है, ये आपका साइटोप्लाज्म है फ्लूइड। रफ इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम, ये रफ इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम है। ये आप लोग स्ट्रक्चर को देख लीजिएगा और इसमें जितने भी आपको स्ट्रक्चर के अंदर में पॉइंट है सबको हम लोग हम हम सभी ने पारापारी स्टडी कर लिए है। आइए हम लोग देखते हैं cell organelles. Cell organelles are part of a cell, आपको सेल का पार्ट है, which are specialize for carrying out one or more vital function.
और आपको पार्ट सेल का पार्ट है और एक से टू, एक और एक से ज़्यादा आपका क्या है फंक्शन प्ले करता है। Analogous to organ of human body, human body के एनालॉग से ऑर्गन तक। इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम, ये देखते हैं इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम जिसको ईयर हम लोग बोलते हैं। Endoplasmic reticulum consist of a large network, यह लार्ज नेटवर्क से कंसिस्ट है। Network of membrane bounded tubes and sheets which appears as long tubes और राउंड और ऑब्लिक पैक वेसिकल्स। हम लोग स्ट्रक्चर में एक बार देख लेते हैं इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम। इसमें दो टाइप का है, ये आपका ये इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम, ये स्मूथ है और ये रफ है। इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम ये अंदर का स्ट्रक्चर है। <clears throat> Endoplasmic reticulum serves as a channel for the transport of material, और जो भी पदार्थ है अंदर में उसको ट्रांसपोर्ट करता है। पदार्थ क्या हो सकता है, आपको प्रोटीन भी हो सकता है। Between the various region of cytoplasm, cytoplasm के बहुत सारा रीजन में, और between the cytoplasm and nucleus, और साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस के बीच का जो रीजन है उसमें भी आपको ट्रांसपोर्ट करता है मटेरियल का इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम। ये मोटा मोटी क्या है, साइटोप्लाज्म के लिए इम्पोर्टेंट है। और ये मटेरियल स्पेशली क्या होता है, प्रोटीन होता है, और साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस के बीच में आपको ट्रांसपोर्ट करता है। It also function the function as a cytoplasmic framework providing the surface for some of the biochemical activities on the cell. वो तो मेन फंक्शन हो गया आपको साइटोप्लाज्म में जो इंडो रेक्टिकुलम का हुआ, और आपको बायोकेमिकल एक्टिविटी ऑफ सेल का भी ये फंक्शन है। आप देखिए इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम आपका दो टाइप का होता है, एक है रफ इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम, रेक्टिकुलम और दूसरा है smooth endoplasmic reticulum. R E R हो गया और एस ई आर हो गया। हम लोगों ने इसको पिक्चर में देखा है। तो रफ इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम के बारे में देखते हैं। It looks rough as it has particles called ribosome attach to the surface. Ribosome are the site of protein synthesis.
यह क्या होता है? आर ई आर जो होता है रफ इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम पार्टिकल है जो रफ होता है, इट रफ दिखाई देता है। इसके पास एक पार्टिकल होता है जिसका राइबोसोम है और अटैच होता है इसके सरफेस पर। राइबोसोम प्रोटीन सिंथेसिस करता है। स्मूथ इंडोपार्टिकल इंडोरेक्टिकु स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलम देखते हैं। It helps in the manufacture of the fat molecules. इसका काम क्या है? S E R, smooth endoplasmic reticulum का काम है फैट को, फैट मोलिक्यूल को मैन्युफैक्चर करना, बनाना, लिपिड को बनाना, important for the cell function. जो सेल का फंक्शन है उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। Some protein and lipids made by S E R, कुछ प्रोटीन और लिपिड जो है स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेक्टिकुलर से बना होता है। Help in the building the cell, जो सेल को बनाने में मदद करता है, सेल मेम्ब्रेन को। And this process is known as membrane biogenesis, और इसी प्रोसेस, प्रोसेस को हम लोग मेम्ब्रेन बायोजेनेसिस के नाम से जानते हैं। Help in the detoxifying many poison and drugs in the liver cell. Liver cell में क्या करता है, इसको डिटॉक्सिफाइंग करता है, पॉइजन को बाहर निकालता है। Of the group of vertebra, जो वर्टेब्रा के ग्रुप से जो लिवर सेल में होता है उसको बाहर निकालता है। अब हम लोग एनिमल सेल से जो स्ट्रक्चर निकला है उसको गोल्गी अपरेटस बोलते हैं, उसके बारे में भी स्टडी करते हैं। First describe by the Camillo Golgi, ये कैमिलो गोल्गी के द्वारा सबसे पहले डिस्क्राइब किया गया था। It has membrane bounded vesicles arrange approximately parallel to the parallel each other in the stack is called cisterna. जैसे गोल्गी अपरेटस जो होता है इस तरह आपको पैरेलल अटैच रहता है एक दूसरे से, ये गोल्गी ये गोल्गी इस तरह से टेढ़ा होता है। ये आपको स्ट्रक्चर में दिखाया गया है, ऊपर में आप लोग देख सकते हैं वीडियो को बैक करके। उस स्टैक को हम लोग क्या बोलते हैं, सिस्टर्ना बोलते हैं। They consist of, they constitute another portion of a complex cellular membrane, और इसका दूसरा पोर्शन जो होता है complex cellular membrane system as their membrane often connection with the membrane of ER, और इसका इंडो रेक्टिकुलम से मेम्ब्रेन से आपको कनेक्ट करता है। इट फंक्शन इंक्लूड, इसका मेन फंक्शन ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है और ये इम्पोर्टेंट है और ये इम्पोर्टेंट है। इस main function include store.
Modification and packaging of product in the vesicles. इसका काम क्या है? स्टोर करना और मॉडिफिकेशन करना और प्रोडक्ट को वेसिकल में क्या करना, पैक करना। Golgi apparatus packaging and dispatching the material synthesis near the ER to the various target inside and outside the wall. आपका इनसाइड और आउटसाइड द वॉल को क्या करता है? टारगेट करता है। इनसाइड एंड आउटसाइड वॉल को टारगेट करता है Golgi apparatus packaging. They are also involve in the formation of lysosomes. आपको लाइजोसोम को ही बनाने में मदद करता है लाइजोसोम्स। आइए हम लोग लाइजोसोम के बारे में समझते हैं। They are membrane bounded sac. ये आपको सैक लाइक स्ट्रक्चर आता है, membrane bounded, filled with the digestive enzyme made by R E R. आपको rough endoplasmic reticular R E R के द्वारा बना हुआ होता है और इसको डाइजेस्टिव एंजाइम रहता है इसमें, लाइजोसोम में मेम्ब्रेन बाउंडेड सैक रहता है, इसमें फील्ड रहता है, भरा हुआ रहता है। Lysosome they are waste disposal system of the cell. और सेल का ये क्या है? वेस्ट डिस्पोजल है एज, क्योंकि they help to keep the cell clean by digesting. पचाने के माध्यम से इसको क्या करता है? क्लीन करता है सेल को, सेल को साफ रखता है। Any foreign material as well as worn out cell organelle. कुछ भी अगर हमारे शरीर में और सेल में फॉरेन मटेरियल आता हो या कुछ फट जाए उसको क्लीन रखता है। लाइसोसोम है powerful digestive enzyme capable of breaking down all organic material. Lysosome के पास बहुत ही पावरफुल डाइजेस्टिव एंजाइम होता है जो तोड़ता है, किसको तोड़ता है? ऑल ऑर्गेनिक मटेरियल, जो भी ऑर्गेनिक मटेरियल है। Lysosomes are also known as suicide bag. आपको लाइजोजेम का दूसरा नाम सुसाइड बैग है, ये आपको इम्पोर्टेंट है। ऑफ सेल, सेल का सुसाइड बैग भी बोला जाता है लाइजोजेम के। Because if the cell get damage during the disturbance in the cell metabolism, अगर सेलुलर मेटाबॉलिज्म के डिस्टर्बेंस में अगर डैमेज हो जाता है ये, the lysosome may burst and it's time digest their own cell. और अपना ही सेल को क्या करता है? लाइजोजेम बस्ट हो जाता है और अपना ही सेल को ये डाइजेस्ट कर जाता है।
अब हम लोग देखते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। प्लांट सेल में आपको माइटोकॉन्ड्रिया मिलता है और आपको एनिमल सेल में माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया होता है। एनिमल सेल में भी होता है और प्लांट सेल में भी माइटोकॉन्ड्रिया होता है। ये प्लांट सेल का आपको माइटोकॉन्ड्रिया है और प्लांट सेल का सबसे पहले हम लोग स्ट्रक्चर देख लेते हैं। इसमें भी है आपको R E R rough endoplasmic reticulum है आपका, इसमें भी है स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इसमें भी लाइसोसोम है। क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट आपको एनिमल में नहीं मिलता है लेकिन प्लांट में है। न्यूक्लियस इसमें है, गोल्गी अपरेटस है, न्यूक्लियर, न्यूक्लियर इन्वेलप है और प्लाज्मा मेम्बर ऊपर वाला पोर्शन है, एडजेसेंट सेल है, सेल वॉल है, माइटोकॉन्ड्रिया है, राइबोसोम है। आपको राइबोसोम आपका इसमें है और क्लोरोप्लास्ट है और आपका साइटोप्लाज्म है। ये आपका प्लांट सेल में इतना सारे मौजूद है। तो आइए प्लांट इसके माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में स्टडी करते हैं। Mitochondria is also known as power house of the cell. Power house of the cell किसको बोलते हैं आप? माइटोकॉन्ड्रिया को। माइटोकॉन्ड्रिया को हम लोग power house of the cell बोलते हैं, एज क्योंकि the energy required for the various chemical activities needed for the life is a release by the mitochondria in the form of adenosine, adenosine triphosphate, ATP जिसको हम लोग बोलते हैं। क्योंकि बहुत सारा केमिकल एक्टिविटी के लिए, लाइफ, लाइफ के लिए जो ज़रूरत है एक्टिविटी के लिए आपको माइटोकॉन्ड्रिया से एनर्जी रिलीज किया जाता है इन द फॉर्म ऑफ किसको, एटीपी के फॉर्म में, जिसको एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट बोलते हैं। ATP is known as energy currency of the cell और इसको energy currency of the cell भी बोलते हैं। आपको इसमें दो पार्ट इंपॉर्टेंट है। ये माइटोकॉन्ड्रिया को आपको क्या बोलते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया के आप क्या बोलते हैं, power house of the cell. और एटीपी को क्या बोलते हैं, currency of the cell, energy currency of the cell, जिसको हम लोग एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट भी बोलते हैं। अगला पॉइंट माइटोकॉन्ड्रिया के देखते हैं।
Mitochondria is a double membrane structure, इसमें डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर रहता है, which outer membrane is a very porous, और आउटर मेम्ब्रेन जो होता है बहुत ही ज़्यादा पोरस होता है। इनर मेम्ब्रेन ये deeply folded to form cristae. Inner membrane जो होता है अंदर तक जाकर फोल्ड होता है, जिसको क्रिस्टा के फॉर्म में बन जाता है। Cristae are fold which create large surface area for the ATP generating chemical reaction. Cristae इसलिए फॉर्म होता है कि वहाँ पर एटीपी जनरेशन क्रिएशन हो सके। Mitochondria have their own DNA, mitochondria के पास अपना डीएनए होता है। Ribosome so and ribosome so, इसलिए they can make some of their own protein, इसलिए राइबोसोम जो होता है अपना खुद प्रोटीन बनाता है। राइबोसोम नहीं, सॉरी, आपका इसका माइटोकॉन्ड्रिया के पास अपना डीएनए एंड राइबोसोम होता है, ये दो चीज़ होता है। इसलिए आपको माइटोकॉन्ड्रिया क्या करता है, अपना खुद प्रोटीन बनाता है माइटोकॉन्ड्रिया। ये भी आपका इम्पोर्टेंट पार्ट है। अब हम लोग प्लास्टिड के बारे में स्टडी करते हैं। Plastid are present only in the plant cell. Plastid आपको प्लांट सेल में ही केवल प्रेजेंट रहता है। आर ऑफ टू टाइप्स, और दो टाइप का होता है, एक क्रोमोप्लास्ट होता है, कलर प्लास्टिड होता है, एक ल्यूकोप्लास्ट वाइट और कलरलेस प्लास्टिड होता है। Chlorophyll contain, chlorophyll containing plastid, chlorophyll जो होता है प्लास्टिड को रखता है, जिसको हम लोग क्लोरोप्लास्ट जानते हैं। हेल्प इन द फोटोसिंथेसिस, जो फोटोसिंथेसिस में काम करता है, ये आपका इंपॉर्टेंट है। Leucoplast store starch, leucoplast starch को रखता है, जिसमें एमिलोप्लास्ट बोलता है, आयल इलियोप्लास्ट होता है, प्रोटीन ग्रेन्यूल्स जिसको एलिरोप्लास्ट बोलते हैं। The plastid internally consist of numerous membranous layer embedded in the material is called stroma. Plastid जो होता है न्यूमरस मेम्ब्रेन लेयर से जुड़ा हुआ रहता है, उसको हम लोग स्ट्रोमा बोलते हैं। Plastid have their own DNA and ribosome, so they can make some of their own protein. Plastid के पास भी अपना डीएनए और राइबोसोम होता है, इसलिए अपना भोजन खुद बनाता है। अब हम लोग देखते हैं वैक्यूल, वैक्यूल्स के बारे में।
Vacuoles are storage sac, ये आपका स्टोरेज सैक है फॉर सॉलिड और लिक्विड कंटेंट। सॉलिड और लिक्विड कंटेंट को स्टोरेज करने के लिए होता है, like amino acid, sugar, various organic acid and some protein, इतना चीज़ को वो रखता है। Small size vacuoles are present in the animal size, और जो स्मॉल जो वैक्यूल्स जानवर में प्रेजेंट होता है वो स्मॉल साइज होता है। While plant cell have large vacuoles, और प्लांट सेल के पास आपका बड़ा वैक्यूल्स होता है। A large centre vacuoles may occupy 50 to 90% of the cell volume in the some plant cell. 50 से 90% आपका वॉल्यूम को ऑक्यूपाइड करता है प्लांट सेल में। The vacuoles are full of cell sap. Cell sap का फुल होता है vacuoles and provide turgidity and rigidity to the cell in the plant cell. और यही जो है वैक्यूल्स आपको टर्जिडिटी और रिजिडिटी देता है प्लांट को। Food vacuoles found in amoeba, amoeba में भी फूड वैक्यूल्स पाया जाता है। Contain food items that amoeba has consume. Contractile vacuum vacuole found in the some unicellular organism. और कंट्रैक्ट कंट्रैक्टाइल वैक्यूल्स हो जाए है जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है। Contractile vacuoles help in the expelling excess water and some waste from the cell. और इसका काम क्या है, कंट्रैक्टाइल वैक्यूल्स को यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में एक्सेस वाटर को बाहर निकालता है और कुछ वेस्ट प्रोडक्ट को भी बाहर निकालता है। तो आज ये चैप्टर समाप्त हो गया, फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ। तो अभी तक मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ना किए हैं तो मेरे चैनल का नाम है To Learn, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और इस बेल आइकन को ऑन कर दें। ताकि आज के लिए इतना ही, थैंक यू।